हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज का टॉपिक है मेंस एग्जाम के लिए है कि मेंस में स्पीड कैसे बढ़ाएँ, बहुत फास्ट कैसे लिखें, क्योंकि पूरा खेल पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का है और पूरा पेपर अच्छे से करने का है, ठीक है। तो मुख्य परीक्षा में स्पीड कैसे बढ़ाएँ, ठीक है, और ये आप फाइव डेज में स्पीड बढ़ा सकते हो। उसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, आइए देखते हैं। पहला है, अक्षर छोटे लिखें, ठीक है, और थोड़ा दूर दूर लिखें, पास पास ना लिखें। छोटे लिखेंगे तो कम टाइम लगेगा उनको बनाने में, ठीक है। जैसे कोई चीज आप बड़ा बनाओ, जैसे आप आ बना रहे हो, बड़ा टाइम लगाना, छोटा जल्दी बन गया, ऐसे ही, ठीक है। हल्के पेन का यूज़ करिए, ऐसा पेन जो लाइट वेट हो, क्योंकि एग्ज़ाम में क्या रहता है कि बहुत ज़्यादा लिखना रहता है और हाथ में पेन होने लगता है, ठीक है। हल्के पेन का यूज़ करें और हल्के हाथ से लिखे, ज़्यादा प्रेस करके ना लिखे, ताकत लगा के, ठीक है। इससे कभी-कभी पेज भी फट जाता है और हाथ में दर्द भी होता है। पेन को थोड़ा नीचे पकड़े, ऐसे पेन को ज़्यादा ऊपर ना पकड़े, बैलेंस नहीं बनता, थोड़ा नीचे ऐसे, इससे भी स्पीड बढ़ती है, ठीक है। डेली प्रैक्टिस करना है फाइव डेज तक, दो घंटे की, और टाइमर लगा के स्टॉप वॉच में। इससे देखना आपकी स्पीड कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। आप देखती होगी, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो तो आप फर्स्ट टेस्ट में आपका क्वेश्चन छूटता है, लेकिन सेकंड टेस्ट में आप अपने आप ही रेडी हो जाते हो कि अब नहीं छूटेगा, ठीक है। पाँच दिन आपने प्रैक्टिस कर ली ना, आपका मेंस निकल गया, क्योंकि आपने स्पीड में लिखने की प्रैक्टिस कर ली है, ठीक है। अक्षर बिल्कुल सीधा ना लिखे, थोड़ा सा ऐसे बेंड लिखें, तिरछे, ठीक है। और अगर आप और आपको स्पीड बढ़ानी है ना, तो सिर्फ स्पीड पे काम करिए और ऐसा लिखिए कि स्पष्ट हो, मतलब अच्छे से समझ में आए कि आपने क्या लिखा है, ठीक है। और राइटिंग सुंदर दिख रही है, बहुत अच्छी दिख रही है, सुंदर पे ध्यान नहीं दे, अभी आपका फोकस है फाइव डेज पे आपकी स्पीड बढ़ाना, ठीक है। फिर आपको टेस्ट सीरीज में कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और आपका कॉन्फिडेंस भी हाई लेवल का रहेगा और आपका एग्जाम भी निकल जाएगा। सुंदर राइटिंग आप बना लोगे, पहले आपको कॉन्फिडेंस तो आ जाए कि आप एकदम स्पीड में लिख लेते हो बहुत ज़्यादा। पाँच दिन तक सिर्फ स्पीड पे काम करना है, स्पीड इतनी रखना है कि सिर्फ समझ में आए कि क्या लिखा है। सुंदर अक्षर बाद में बना लोगे आप, लेकिन पहले स्पीड से आप लिखना सीख जाओ। फाइव डेज तक आपको ये प्रैक्टिस करनी है और फाइव डेज के बाद रिजल्ट बताना है कि क्या हुआ, लेकिन डेली करनी पड़ेगी। मिनिमम।
मिनिमम वन आवर है, ठीक है, मैक्सिमम टू आवर लिखने की प्रैक्टिस करो, मैक्स है टू आवर। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करो, सपोर्ट दिखाओ, शेयर करो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।